हाय दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे कोरोना में मौतें ilaj ke dauran hi kyo हो रही हैं। इससे संबंधित जो है महत्वपूर्ण बातें हम इसमें जानेंगे। तो दोस्तों, अगर हमें इससे बचना है तो कुछ बातों का बहुत ही महत्वपूर्ण जो है ध्यान रखना होगा। इस वीडियो में जो है हम इस पर चर्चा करेंगे। क्योंकि दोस्तों, मैं एक अधिवक्ता हूँ, इसलिए समाज को जागरूक करना मेरा जो है नैतिक कर्तव्य है। तो दोस्तों, सबसे बड़ी बात हमें इस चीज़ पर ध्यान देना है कि जो कोरोना में अधिकतर हमारे आसपास मौतें हो रही हैं वो ilaj ke dauran hi kyo हो रही हैं। तो दोस्तों, क्या <coughs> हमें इस बात पे गौर करना है कि जो हमें ट्रीटमेंट दिया जाता है अस्पतालों में, क्या वो सही है? कोरोना कोरोना की जो है कोई दवाई है या नहीं, कि हमें ज़बरदस्ती ही कुछ भी जो है इंजेक्शन्स और डोज जो है दिए जा रहे हैं, जिससे हमारे शरीर में जो है बहुत ही ज़्यादा साइड इफेक्ट हो रहे हैं, जिसके कारण हमारी मौतें हो रही हैं, या वास्तव में कोरोना से मौतें हो रही हैं, या ये डॉक्टरों की जो है लापरवाही से मौतें हो रही हैं। तो हमें इस पर ध्यान देना है और दोस्तों आगे के वीडियो में हम इस पर जो है चर्चा कर रहे हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हमें इस चीज़ पे ध्यान देना है कि क्या यह एक संक्रमण है जो हमारे पूरे भारत देश में बवंडर फैला हुआ है दोस्तों, कि यह एक संक्रमण है और बहुत ही ये जो है फैलने वाली बीमारी है। दोस्तों, अगर ये फैलने वाली बीमारी है तो मेरा सवाल सारे doctors वैज्ञानिक से कि ये परिवार के अन्य लोगों को क्यों नहीं होता। दोस्तों, मैंने कम से कम सौ से डेढ़ सौ केस ऐसे देखे हैं जो मेरे परिचितों के हैं कि जिसमें एक व्यक्ति को तो कोरोना है और उसको दो दो तीन तीन लाख रुपए डॉक्टरों ने ले लिए, वो ठीक भी हो गया, लेकिन उसके परिवार में जो उससे जुड़ा, उसके साथ खाना खाया, उसके साथ सोया, सब कुछ किया, लेकिन उनमें से किसी की भी रिपोर्ट जो है पॉजिटिव नहीं आई। जिनको शीत सर्दी खांसी ज़्यादा नहीं होती है उनकी रिपोर्ट पॉजिटिव नहीं आई, और जिनको जिनका शरीर में थोड़ा सा शीत है उनकी रिपोर्ट पॉजिटिव पॉजिटिव आई, और जो है दोस्तों लाखों रुपए डॉक्टरों ने इनसे वसूल लिए। दोस्तों, जो <coughs> लोग हॉस्पिटल जांच कराने जा रहे हैं उनमें से अधिकतर लोगों को जो है कोरोना की रिपोर्ट पॉजिटिव आ रही है और फिर उनको भर्ती करके बहुत सारी दवाएं दी जाती हैं और कई लोग जो है उसमें मौत के मुँह में जा रहे हैं। दोस्तों, नब्बे परसेंट लोग जो घर पर हैं वो सुरक्षित हैं, अपना ही इलाज कर रहे हैं, काढ़ा पी रहे हैं या कुछ भी जो सामान्य सर्दी खांसी की दवाएं हैं दोस्तों उन्हीं को लेकर जो है <coughs> वो ठीक हो रहे हैं। अगर यह संक्रमण होता दोस्तों तो ये कई लोगों में फैलता दोस्तों, लेकिन ये बहुत ज़्यादा करीबी लोगों में नहीं फैलता है, इसलिए इसके एक संक्रमण होने पर बहुत ही जो है पेचीदा सवाल खड़ा होता है। दोस्तों, इसके बाद <coughs> अगर ये संक्रमण नहीं है इसको हम मान लें तो ये आता कहाँ से है? ये कोई अलग बीमारी तो नहीं है दोस्तों जो हमें मौत के मुँह में धकेल रही है, जिसका अंदाज़ा किसी डॉक्टर या वैज्ञानिक को अभी नहीं है।
और ज़बरदस्ती हमें कोरोना की जो है दवाएँ दी जा रही हैं और हम जो है काल के गाल में समा रहे हैं दोस्तों। तो ये कहाँ से आता है, इस बात पे भी विचार करना जो है आवश्यक है। और अगर ये कहीं से नहीं आता, कोरोना है तो इसका संक्रमण परिवार में ही ज़्यादा क्यों नहीं फैलता दोस्तों। इसके बाद जैसे हमने कई बार देखा होगा, अगला प्रश्न जो खड़ा होता है कि यह क्या एक वायरस है। और दोस्तों जब कोई वायरस होता है तो उसकी कोई दवा नहीं होती है। जैसे कैंसर वायरस है, सर्दी खांसी वायरस है, पोलियो वायरस है, एड्स वायरस है, तो इनकी आज तक दुनिया में जो है कोई दवा नहीं बनी है। केवल जिन चीज़ों के बने हैं उनके जो है टीके बने हैं। टीके माने जो है आपके एंटीबॉडी आपके शरीर में बना दिए जाते हैं, जिससे आपका शरीर ही वायरस से लड़ सकता है और कोई दवाई जो है वो वायरस से दोस्तों नहीं लड़ सकती है और ना आपको दोस्तों बचा सकती है। कैंसर का टीका जो है आज तक नहीं बन पाया, इसलिए कैंसर भी जो है लाइलाज बीमारी है। दोस्तों अगर यह संक्रमण होता तो आज तक यह जानवरों में दोस्तों क्यों नहीं फैला। हमने देखा होगा कि जैसे बर्ड फ्लू जो पक्षियों में बीमारी होती है वो दोस्तों इंसानों में भी आ जाती है। स्वाइन फ्लू वगैरह जो भी बीमारियां होती हैं जानवरों में, उनमें से कई हमें जो है हमारे मानव जीवन को इफेक्ट करती हैं, लेकिन कोई भी जानवर जो है कोरोना से हमें मृत आज तक जो है नहीं मिला है, क्योंकि वो भी पालतू जानवर जो होते हैं हमसे जुड़े होते हैं, हमारा ही बचा हुआ खाना खाते हैं, हमारे साथ ही रहते हैं <coughs> दोस्तों। तो उनको आज तक इसने इफेक्ट क्यों नहीं किया है। और दोस्तों अगर यह वायरस नहीं है तो है क्या, फिर ये जो है सवाल पैदा होता है, जैसे इतनी मौतें हो रही हैं और दोस्तों ये बहुत ही भयावह स्थिति बनाने वाली जो है एक प्रक्रिया बन गई है। दोस्तों दूसरी चीज़ ये है कि अगर ये कोरोना वास्तव में है और ये घातक है तो ये चुनावी रैलियां जो है बंद क्यों नहीं की जा रही हैं सरकार के द्वारा। अगर सरकार को ऐसा लगता है कि वास्तव में ये इतना भयंकर है तो बीच में जो है ये आवाजाही भीड़ जोड़ना बंद क्यों नहीं किया। इलाहाबाद कुंभ जैसे मेले दोस्तों जहाँ करोड़ों की संख्या में लोग इकट्ठे रहे, वहाँ पर तो दोस्तों लाशों के जो है ढेर लग जाते अगर इस तरीके से संक्रमण होता और ये बीमारी होती दोस्तों तो ये फैलती होती तो कई लोग जो है मौत के मुँह में समा जाते। दोस्तों जहाँ जहाँ चुनाव है अभी आपने देखे हैं इतनी सारी भीड़ होती है और मतलब लोगों का जो है बचना नामुमकिन सा हो जाता, लेकिन ऐसा दोस्तों नहीं हुआ। जो गांव में लोग हैं या जो घरों में हैं जो डर रहे हैं कभी नहीं निकले, घर से बाहर जब से कोरोना आया है दोस्तों, कोरोना उनको हो रहा है और वो मौत के मुँह में भी जा रहे हैं, क्योंकि महँगी महँगी दवाई जो है वो डॉक्टरों से इंजेक्शन लगवा रहे हैं और उनके शरीर में जो है साइड इफेक्ट हो रहे हैं। दोस्तों सबसे जो महत्वपूर्ण बिंदु ये है कि नेताओं ने दोस्तों डरना बंद क्यों कर दिया। जो नेता दोस्तों इतने बेवकूफ़ नहीं होते हैं कि अगर ऐसी कोई बीमारी होती जो संक्रमण से फैलती होती और मरने का उससे खतरा होता दोस्तों, तो नेता कभी भी अपने घर से नहीं निकलते। एक एक सीट के लिए दोस्तों इतने अपनी जो है जान, अपने परिवार की, अपने बच्चों की जान जो है दोस्तों वो दाव पर नहीं लगाते। उन्हें क्या करना, एक सीट से थोड़ी सरकार गिर रही है या बन रही है। लेकिन दोस्तों किसी भी नेता को इसकी कोई परवाह नहीं है और हज़ारों की जो है, हज़ारों की भीड़ में मतलब जो है वो लगातार जा रहे हैं और अपना दोस्तों जो है काम कर रहे हैं। तो दोस्तों जहाँ तक मेरा मानना है, यह एक सामान्य सर्दी खांसी है जो वायरल फीवर होता है दोस्तों। एक सर्दी खांसी भी एक जो है वायरस है और इसकी दोस्तों आज तक कोई दवा नहीं बनी है। कोई भी डॉक्टर सर्दी खांसी की दवा जो है जुकाम की आज तक नहीं बना पाया, क्योंकि ये वायरस है, वायरस की और कोई जो है दवा नहीं होती है दोस्तों। और ये वायरल फीवर होता है, ये एक दूसरे में लगता है सामान्य तरीके से, और पाँच या आठ दिन में ये जो है अपने आप ऑटोमेटिक ही शरीर से जो है ख़त्म होता है। <coughs> तो दोस्तों इस वीडियो बनाने का जो उद्देश्य था उसका यही था कि हमें अस्पतालों में जो है नहीं जाना है, हमें घर में ही रहना है और हमें ऐसा प्रयास करना है दोस्तों कि हम घर में रहें और इस कोरोना काल में जो है बीमार ना हो। हम मास्क लगाएं, सैनिटाइजर से अपने हाथ धोएं ताकि हमें कोरोना और अन्य प्रकार की कोई भी बीमारी ना हो। क्योंकि दोस्तों अगर आप बीमार हुए और अस्पताल गए और एक बार आपको बता दिया है कि कोरोना है तो आप भले ही मान जाएं, मगर आपके घर वाले आपकी दवा कराने से नहीं मानेंगे और आपको दो चार लाख रुपए के इंजेक्शन जो है लगा दिए जाएंगे। जो दो दो सौ रुपए के इंजेक्शन पचास पचास हज़ार में मिलेंगे दोस्तों, और आप बर्बाद हो जाएंगे। और दोस्तों इसके साइड इफेक्ट से आपकी जान भी जा सकती है दोस्तों। तो अपने मेहनत की, अपने माँ बाप की मेहनत कमाई की कमाई को जो है जोखिम में ना डालें और अपने शरीर को भी जो है दोस्तों जोखिम में ना डालें और घर में ही रहें और यह प्रयास करें कि हमें किसी भी तरीके से अस्पताल ना जाना पड़े। तो दोस्तों इस तरीके से अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को जो है सब्सक्राइब करें और वीडियो को जो है लाइक करें। धन्यवाद।